कुछ भी ऐसा जिसे विज्ञान साबित ने कर पाए उसे हम चमतकार कह सकते हैं आज हम एक ऐसी ही कहानी साज़ा करने जा रहे हैं जिसे पढ़ने के बाद हमें यकीन हो जाएगा कि कुछ भी impossible नहीं है बस आफशक्ता है हमारी अंदर की उस शक्ती को पहचानने की यह कहानी है अमेरिका में रहने वाले मौरिस गुड्मैन की मौरिस गुड्मैन कॉलेज ड्रॉप आउट थे उन्हें खुद भी नहीं पता था कि वे अपनी लाइफ में क्या करना चाहते हैं उन्हें आगे का अपना जीवन जीने के लिए कोई भी दिशा नहीं मिल रही थी एक दिन अचानक उनकी नजर एक किताब पर पड़ी जिसका नाम था Think and Grow Rich गुड्मैन ने उत्सुकता वश वह किताब पढ़ना शुरू किया किताब पढ़ने से उन्हें सबकॉंशियंस माइंड के बारे में पता चला अब उन्होंने सबकॉंशियंस माइंड के बारे में पढ़ना शुरू कर दिया और अपने सबकॉंशियंस माइंड के विस्तार पर कार्य करना शुरू किया जैसे जैसे वे अवचेतन मन की गहराई में उतरने लगे वैसे वैसे उनको अपने अंदर से आगे का जीवन जीने की दिशा मिलने लगी कुछ समय बाद उन्होंने अपना एक वेपार शुरू किया और कुछ ही सालों में वे एक सफल वेपारी बन गए लेकिन यह कहानी यहाँ पर खतम नहीं होती जब मौरिस गुडमैन एक सफल वेपारी बन गए मौरिस गुडमैन एक दिन अपने हवाई जहाज पर जा रहे थे कि अचानक उनके हवाई जहाज का इंजन खराब हो गया और उनका हवाई जहाज जमीन पर आकर क्रैश हो गया और इतने बुरे तरिके से एकसिडेंट हुआ कि वे सांस भी नहीं ले पा रहे थे लोगों ने एम्बूलन्स बुला कर उन्हें हॉस्पिटल तक पहुँचाया जब वे हॉस्पिटल में पहुँचे तो डॉक्टरों ने उनकी हालत देखी उनकी हालत बहुत ही खराब थी उनकी पूरी बॉडी लक्वा गरसित हो चुकी थी ना वह सही तरीके से सांस ले पा रहे थे ना बोल सकते थे वह सरिफ अपनी पलके जुका सकते थे उनकी रीड की हड़ी पूरे तरीके से तूट चुकी थी वह हॉस्पिटल की मशीन के जरिये ही सांस ले रहे थे वह केवल वेंटीलेटर के सारे ही जिंदा थे कुछ दिन इलाज करने के बाद दोक्टरों ने उनके परिवार से कहा कि गुड मैन कभी भी खुद से सांस नहीं ले पाएंगे उन्हें मशीन के द्वारा ही जिन्दा रहना पड़ेगा वहें कभी भी हिल डूल नहीं सकेंगे उनकी बॉडी पूरे तरीके से लक्वा गरसित हो चुकी है और उनकी रीड की हड़ी पूरी तरीके से तूट चुकी है बले ही गुड मैन बोलना सकते हो हिल डूलना सकते हो लेकिन वे सुन जरूर सकते थे और जब उन्होंने डोक्टरों की यह बात सुनी तो उन्होंने मन ही मन डोक्टर की यह बात मानने से बिलकुल इनकार कर दिया क्योंकि वे अपने अवचेतर मन की शक्ती के बारे में जानते थे तब उन्होंने खुद से कहा कि डोक्टर मेरा भविश्य डिसाइड नहीं कर सकत कि मैं क्या कर सकता हूँ और क्या नहीं उन्होंने मन ही मन निश्य किया कि आज से ठीक तीन महीने बाद वे खुद इस बित्तर से उठकर इस हॉस्पिटल से बाहर जाएंगे अब उन्होंने इस बारे में सोचना शुरू कर दिया वह हमेशा अपने अंदर यही सकरात्मक सोच थे कि वहें अपने पैरों पर चल कर हॉस्पिटल से बाहर जा रहे हैं उन्होंने अपने इनहीं विचारों पर कारे करना शुरू कर दिया और अश्य की बात है कि ठीक तीम महीने बाद गुद मैन अपने बिस्तर से उठकर अपने पैरों पर चल कर हॉस्पिटल से बाहर और हर किसी ने इसे चमतकार कहा, किसी भी डॉक्टर को इस बात पर यकीन नहीं हुआ कि यह कैसे पॉसिबल है और आज मौरिस गुडमैन को हर कोई चमतकारी पुरुष के नाम से जानते हैं, वे एक अमेरिका के मोटिवेशनल स्पिकर है और पूरी दुनिया में गुमते हैं और अपनी यह कहानी सुनाते हैं, जैसा कि स्वामी विवेका नन जी ने कई बारू ले किया था कि हम सभी में किसी ने किसी स्तर की चेतना होती है, लेकिन यह चेतना की बहुत पतली परत है, सभी अध्यात्मिक साधनाओं और ध्यान के माध्यम से हम अपनी वर्तमान चेतना का विस्तार कर सकते हैं इसी तरह हम अपने माइन को सही तरीके से अफर्मिशन करके स्ट्रोंग विल पावर और हार्ड वर्क से जीवन में वो सब प्राप्त कर सकते हैं जो हम हासिल करना चाहते हैं